आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Healthy Moong Dal Chille की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ हरी मूंग दाल को चार से पाँच घंटा सोख करके रखा था। आप ओवरनाइट भी सोख करके रख सकते हैं। अब हम इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करेंगे और साथ ही आधा चम्मच जीरा, दो लहसुन कली और आधा कप पानी ऐड करके इसे बारीक पीस लेंगे। देखिए, हमने एकदम स्मूथ पीस लिया है। अब इसे बाउल में डालेंगे। अब पीसी हुई दाल में कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। अब इसमें बारीक कटा हरा धनिया, एक मीडियम प्याज बारीक कटी, तीन हरी मिर्च, आधा इंच अदरक, दो चुटकी हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे हमें अच्छे से मिलाना है। अगर आप प्याज और लहसुन नहीं खाते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बैटर बिल्कुल तैयार है। अब तवा गर्म होने के बाद थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे तवे पर और चीला बैटर तवे पर फैला देंगे। एक मिनट मीडियम आंच पर पकाएँगे और थोड़ा सा ऑयल उसके ऊपर भी लगाएँगे। अब सावधानी से चीला पलटना है और फिर इसे हम थोड़ा सा ऊपर तेल लगाएँगे और चम्मच से हल्के हाथों से दबाते हुए चीले को पकाएँगे। देखिए चीला बिल्कुल तैयार है। यह बहुत अच्छा ऑप्शन है ब्रेकफास्ट और लंच के लिए। आप इसे दही, ग्रीन चटनी और सलाद के साथ एंजॉय करें। ग्रीन चटनी, दही और सलाद के साथ यह परफेक्ट थाली है dibetic patient के लिए एज अ लंच। अगर आपको मेरी यह सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ।